हेलो बच्चों, मिलकम टो इसार क्लासेज, आज की इस वीडियो में हम लोग सिखेंगे कारबनिक योगिकों के IUPAC नाम कैसे लिखे जाते हैं, ठीक है, यह बहुत ज्यादा एडवांस लेवल पर नहीं होगा, जो हमारे कोर्स में है, जो सिलेवस में है, हम लोग सिर्फ उसी क को सीखने वाले हैं, अगर आप लोग कहोगे, तो एक वीडियो में बनाऊंगा, जो कि एडवांस लेवल कहोगा, जिसके मदद से आप किसी भी कारबनिक योगिक का नाम आप लोग लिख सकते हो, ठीक है, बहुत ही एडवांस लेवल पर मैं बना दूँगा, ठीक है, लेकि हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइडरो कारबन कहते हैं, तो एलकेन बैसे हाइडरो कारबन को कहते हैं, जिसमें कारबन और कारबन की बीच में सिर्फ और सिर्फ एकल बंधन हो, ठीक है, जिसके सभी कारबन एक बंधन से जुड़े हुए हो, ठीक है, एकल बंधन से और वो चीज़ किया है, कि यदि किसी सृंसी सरिंखला में, याजिंखर के मैं योगिक में, मतलब मान लो, कि योगिक है, उसमें ऐसे इस तरीके से कारवण कारवण बना हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं स्रिंखला, थे कैंचो एक कारवण हो, थे क्या नाम मोलेंगे, क्या क्या नाम बोलेंगे ठीक है तो इन सब को हम लोग बोलते हैं एल के क्या बोलते हैं बच्चो एल तो यदि किसी सरिंखला में सिर्फ एक कारवन हो तो अब हम उसके बदले में लिखेंगे मेत अगर दो कारवन हो तो लिखेंगे एत तीन कारवन हो तो प्रोब और इसी तरीके स 付 मैंने यहां दस्तक लिख रखोए मैं बात करते हैं किसके नाम कैसे लिखेंगे हम लोग इसको नाम ये जोड़ देंगे And यह चोटा यहां सब से चोटा हुए एक कारबन की रहें फिरें को सामानी सुत्र का बात नहीं पेढ़ना बंधन बनाता है? चार बंधन बनाता है, तो चार बंधन इसका ऐसे आप लोग बना दिया करो, ठीक है? अब देखो, हाइड्रो कारबन पढ़ने जा रहे हैं, तो ये चारो बंधन में आप सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन जोड़ोगे, किसी और तत्वे को नहीं जोड़ोगे ठीक है जी अब इसका नाम क्या है बहुत ही आसानी से रख सकते हैं एक कारबन है तो इसके बदले हम लोग क्या लिखेंगे मेत लिखेंगे एक कारबन के बदले हम लोग इस्तमाल करते हैं मेत और उसमें क्या जोड़ देना है एन तो देखिए जब दोनों का सिंगल बंधन के दोड़ा जोड़ना है यही सर्थ है एलकेन का ठीक है कि किसी भी स्रिंखला में कोई भी स्रिंखला उसमें कारवन और कारवन की बीच में बंधन कैसा होना चाहिए सिंगल बंधन होना चाहिए ठीक है अब देखिए बाकी का जो बच गया जो बंधन बच गया एक कार्बन चार बंधन बनाता है ना तो ये कार्बन देखो एक बंधन बना चुका है तो तीन बंधन और बनाएगा ये कार्बन भी एक बंधन पीछे बना चुका है तो मतलब तीन बंधन और बनाएगा इन सारे बंधनों में आप हाइड्रोजन जोड़ दीजिए इसे कहते हैं हाइड्रोकार्बन ठीक है बैसा ही होगी जिसमें सिर्फ कार्बन हो और हाइड्रोजन हो हाइड्रोकार्बन कहलाता है अब इसका नाम क्या होगा दो कार्बन है हम लोग लिश्ट से देखेंगे कि दो कार्बन के बदले में रखते हैं एत और इसमें क्या जोड़ेंगे एन तो जब एक साथ इसका संधी करेंगे तो इसका नाम क्या पड़ेगा एत एन ठीक है बच्छों कोई टफ नहीं है बहुत ही ज्यादा आसान है किसी भी योगी का नाम लिख सकते हो दस कारवन तक ठीक है दस से ज्या से आपस में जुड़ा हुआ बाकी सब को आप कैसे लिख सकते हों यह रहा हाइड्रोजन फिल कर दीजिए सब में यह समझ में आ रहा आपको देखिए यह एक कारवन है इसका दो बंधन पहले से बन चुका यह यह वाला कारवन एक बंधन पीछे एक बंधन आगे तो दो ब बना दिया और हाइड्रोजन जोड़ दिये उसमें ठीक है इसके साथ भी बही हाल था इस कारवन का सिर्फ एक ही बंधन बन रखा है यह तो यह तीन बंधन और बनाएगा क्योंकि टोटल चार बंधन बनाना है ठीक है जी अब देखिए यहां पर इसका नाम क्या रखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच कारवन है तो यहां से क्या नाम रखाएगा paint लिख दिया paint और last में क्या जोड़ना है in तो इसका नाम क्या होगा paste ठीक है अब देखिए इसी चीज को कभी कभी बुक क्या लिखता है इस कारवन को आप लोग देखो इस कारवन को य तो लिखेंगे CH2, फिर carbon है, हमने लिखा carbon, दो hydrogen है उसके साथ, तो इसके साथ भी लिख दिया CH2, यहाँ फिर से carbon है, तो C लिखा इसके साथ भी 2 hydrogen है, लिखा CH2, यहाँ पर carbon है, carbon लिखा इसके साथ 3 hydrogen है, 1, 2, 3, यह देखें, तो आप या तो ऐसे लिख लो, या ऐसे लिख ल चार कारवन को आप इस तरीके से जोड़ दीजिए ठीक है जी अब देखिए मैं यहां पर इस तरीके से लिखूंगा क्योंकि ऐसे लिखने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है यहां पर तीन हाइड्रोजन जुड़ेगा कैसे तो इस कारवन का सिर्फ एक बंधन बना हुआ अधर किसके साथ यिपनके से लिखना सिखारा हूं इस कारवन का इसकारवन का सिर्फ एक बंधन मना हुआ मतलब तीन उर बनेगा तो तो बंधन किसके साथ फोर एक पीछे मतलब दो बंधन और बनाएगा तो कितना hydrogen चाहिए इसको एक hydrogen एक बंधन बनाता है देखिए ये hydrogen कितना बंधन बना रहा है एक तो दो बंधन बनाने के लिए कितना hydrogen चाहिए दो hydrogen तो इसमें लगा दो CH2 समझ में आ रहा है आप लोगों को यहां देखिए यहां पे इस carbon का भी दो बंधन बना हुआ है तो दो और बनाना है दो hydrogen चाहिए इस carbon का सिर्फ एक बंधन बन रखा है पीछे की और मतलब तीन और बनाएगा तो कितना हो जाएगा तीन hydrogen ठीक है आपको ये समझ में आ गया कैसे करते हैं अब इसका नाम रखेंगे तो चार कारवन के लिए हम लोग किस चीज का इस्तमाल करते हैं ब्यूट का तो हम लिखेंगे ब्यूट और इसी में क्या जोड़ना है एन तो बार बार अप ऐसे संधी नहीं करोगे ठीक है एक ही बार में एन जोड़ोगे ना तो ये ए हो गया और ये हो गया ना तो क्या बन गया ब्यूटेन ठीक है बच्चो इतना समझ में आ गया बहुत ही जी था ये अब हम लोग थोड़ा सा और अच्छा सवाल करते हैं इसमें थोड़ा सा और अच्छा सवाल करने के लिए हमें एक और काम करना पड़ेगा वो काम क्या करना पड़ेगा लेकिन उस काम से पहले एक चीज और समझ लेते हैं मैंने यहां पर समान्ने सूत्र लिख रखा है समाने सूत्र समाने सूत्र का मतलब क्या है कि इन सब को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहां पे जो कार्बन और हाइड्रोजन का संख्या है ना उनके बीच में एक संबंध है और वो संबंध कैसा है कि अगर यहां पर चार कार्बन है तो हाइड्रोजन कितना ह 2 का दुगना मतलब N का दुगना 2 into 2 और पलस में कितना है 2 मतलब दुगने से 2 जादा क्या ऐसा हो रहा है यहां पे देखो तो 1 कारवन 2 कारवन 3 4 4 कारवन है तो हाइडरोजन कितना है 3 2 5 2 7 और 3 10 तो 4 दुनी 8 और 8 हो 2 कितना होता है 10 बिल्कुल फॉलो कर रहा है तो एलकेन का सामान निसूतर जो होता है वो होता है cn h2n plus 2 मतलब c जितना है उसके दुगने से 2 ज्यादा कौन होगा h होगा ठीक है जी आप इसके जरिये भी डाइरेक्ट यह लिख सकते हो कैसे लिखोगे अभी हम बताते हैं c के जगह पर आप 6 रग दो तो देखो यह एन के जगह पर तो यहाँ पर कितना हो गया c6 उसके बाद h2 है तो हमने लिखा 2 और यह जो n है उपर में नहीं है इसी के साथ है तो n के जगह पर कितना रखा है छे रखा है तो यहाँ भी 6 ही रखना पड़ेगा और प्लस में 2 तो इसी में प्लस 2 करेंगे तो ये देखिए C6, H6, 12 और 2 कितना हो जाएगा? 14, मतलब दुगने से 2 ज्यादा, अब इसका नाम क्या पड़ेगा? ये भी एलकेन है, है ना? इसके समाने सुत्रे से ही तो बनाए है, ये भी एलकेन है, इसका नाम क्या पड़ेगा? तो ये देखिए 6 कारबन, कारबन कितना पीस है, छे पीस है, तो इसके लिए हम लोग लिखते हैं, हेक्स, और इसमें जोड़ेंगे एन, तो ये देखिए, एन जोड़ दिया, एक ही साथ, तो क्या नाम हो गया, हेक्स एन, तो या तो संरचना बैसे C के साथ H अलग अलग जोड़ो, या C के साथ H को इस तरीके से और बुक से उसको कंपेर किजिएगा, बिल्कुल आसानी से बना लिजिएगा, अब हम लोग बढ़ते हैं थोड़ा सा एडवांस लेवल की, और एडवांस लेवल में क्या है, कि हम लोग इस सिरेनी में, इन जो योगिक लिख रहना, इसके उपर नीचे कुछ अलग से ब्र योगिक से एक हाइडरोजन, एक हाइडरोजन को माइनस कर देते हैं, तो जो बचता है वो बचता है एलकील, क्या बचता है बच्चों, एलकील, ठीक है, अभी देखिए, इसको हम लोग एक्जामपल की जरीए समझते हैं, एक एलकेन सिरेनी का योगिक लो, CH4, ये एलकेन ह एक हाइडरोजन आप लोग निकाल दीजिए, मतलब क्या हुआ कि कारवन तो एक पीस था, एक पीस रहेगा, क्योंकि उसको हमने नहीं निकाला है, लेकिन हाइडरोजन चार पीस में से एक पीस बाहर, तो कितना पीस बचेगा, तीन पीस हाइडरोजन बचेगा, मतलब माया कोई बात नहीं ये देखिए कारवन चार बंधन बनाता है तीन हाइड्रोजन इसके साथ जुड रखा है इस तरीके से तो ये वाला बंधन तो इसका फिरी है ना यहाँ पर जाकर के कोई भी चीज जुड सकता है ठीक है तो इसका जो नाम पड़ेगा वो पड़ेगा एल एलक पलस में एल ठीक है तो एलक क्या है एलक है ये सब और एल उसमें और जोड़ देना है मतलब एक कारवन है तो एक कारवन के लिए क्या लिखेंगे मेथ लिखेंगे क्या लिखेंगे मेथ और इसमें क्या जोड़ेंगे एल एल जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा मेथिल में ठिल ठीक है बच्चो अभी देखिए थोड़ा एक और आगे करते हैं दो कारवन वाला ये लेते हैं तो C के जगा पर अगर हम दो रखेंगे तो हाइडरोजन कितना हो जाएगा दो का दुगने से दो जादा मतलब कितना 6 है ना C अगर 2 है तो हाइडरोजन कितना दो दो नी चार और चार में दो और जोड़ो तो कितना 6 ये क्या है जी एथेन दो कारवन से क्या बनता है एथेन इलकेंसरेनी का इसमें से अगर आप एक हाइडरोजन बाहर निकाल देते हो तो C तो दो पीस बचेगा लेकिन H कितना पीस बचेगा 5 पीस बचेगा और इसका एक बंधन फिरी हो जाएगा अब इसका नाम क्या हो जाएगा तो देखिए दो कारवन से क्या लिखाता है एथ लिखाता है तो एथ में इल जोड़िये तो क्या हो जाएगा एथिल ठीक है इसी तरीके से तीन कारवन में क्या हो जाएगा प्रोप्टील चार कारवन में बिउटील पेंटील हेकसिल हेप्टील आक्टील नोनिल डेकिल ठीक है जी सब ऐसे ही बन जाएगा अब मैं और नहीं करा रहा अब देखिए इन सब का इस्तमाल हम लोग एलकेन में कैसे करते हैं कितना समझ में आ गये आप लोगों को आईए एलकेन में आते हैं फिर से एक बार एक हम यहाँ पे सरिंखला लिख रहे हैं कारवन कारवन इस तरीके से पांच कारवन आपस में जुड़ा हुआ है एक कारवन जो है ना इस तरीके से नीचे जुड़ गया है ठीक है तो देखिए जब ऐसा सिच्वेशन आने लगे कि एक कारवन ऐसे सिधा सिधा रहे और किसी कारवन से मतलब कोई भी बीच वाला कारवन से कहां उपर या नीचे कोई कारवन जुड़ा हुआ रहे ठीक है उपर भी जुड़ सकता है और नीचे भी जुड़ सकता है तो ये वाला चीज को हम लोग बोलते हैं साखा ठीक है इसको बोलते हैं साखित Elkate ठीक है जी ये है साखा अब इसका नाम कैसे लिखाएगा तो सबसे पहले हाइडरोजन भरो ठीक है ये देखो ये एक कारबन है ठीक है और एक बंधन इसका बना हुआ है तीन बंधन चाहिए और तो तीन हाइडरोजन देंगे तो तीन बंधन बनेगा इसको कितना hydrogen देना पड़ेगा, दो बंधन बना हुआ, एक पीछे और एक आगे, दो hydrogen दीजिए, ये हो गया, इसको कितना देना पड़ेगा, तो इसको भी दो hydrogen देना पड़ेगा, इसको कितना देना पड़ेगा, तो इसको भी दो hydrogen और इसको कितना, तीन hydrogen, ठीक है, उमीद कर यहां पर एक ही हाइड्रोजन पड़ेगा कैसे पड़ेगा देखो यह कारवन जो है इसके साथ मतलब कितना बंधन बना हुआ है तो एक बंधन इस तरफ एक बंधन नीचे एक बंधन इस तरफ तीन बंधन बन चुका है तो यहां पर एक ही बंधन न चाहिए तो एक हाइड्र और कारवन का सबसे लंबा सुरिंखला ढूंद होगे सबसे लंबा सुरिंखला मतलब क्या ऐसे देखो यह एक सुरिंखला बनाओगे इसमें कितना कारवन है एक, दो, तीन, चार, पाँच कारवन, ठीक है, इस से लंबा सरिंखला हो सकता है, क्या, सरिंखला का मतलब क्या है, कि कारवन कारवन को पकड़ते हुए, अगर आप आगे बढ़ो, तो क्या, ऐसा कहीं पर ये है, सिरीज में जुड़ा हुआ कारवन है, जिसमें 6 कारवन पाँच कारवन, अभी और अच्छे से समझ माएगा, देखिए, एक सरिंखला इसमें और है, वो सरिंखला कौन सा है, ये, ये सरिंखला, ये भी तो सरिंखला है, कारवन का, इसमें कितना कारवन है, एक, दो, तीन, चार, पाँच कारवन, ठीक है, तो कहोगे सर, इसमें भी रमलब ये ले सकते हो और उपर वाला जो ऐसे फंथर घेरे थे फो भी ले सकते हो तो जब शरी DLC अब लिखना से पहले से नाम नहीं नबर लिखना पड़े गा तो नंबर हम कारवन को कहां से दे सकते हैं इस तरफ से लिख सकते हैं एक दो तीन चार पांच यह हमने इस तरफ से लिखा ठीक है तो आप लोग कहोगे सर इधर से भी तो लिख सकते हैं एक दो तीन चार पांच ठीक है कारवन को हम लोग नंबर दे रहा हैं तो किसका कौन सा नंबर हम ल वालानमबर लेंगे जिधर से साखा क्या हो कम नंबर पे आ जाए कम नंबर मतलब जिस कार्वन पे यह सा जुड़ा हुआ है उस और जब हम लोग इधर से नंबर दे रहे थे तो फिर कारवन ये वाला कारवन को कौन सा नंबर मिला दूसरा नंबर तो किस तरब से देने पर कम नंबर मिला इधर से दिये तो चार मिला इधर से दिये तो दो मिला तो इधर से कम मिला ना तो ऐसे नंबरिंग नहीं करेंगे इधर से करेंगे इस साइ बाहर निकला था तो क्या बचा था CH3 और इसको क्या बोले थे इल मेथिल है ना एक कारवन से मेथ और इल जोडते हैं अगर एक हाइड्रोजन कम रहे तो इल जोडते हैं तो क्या हो जाएगा मेथिल तो लिखेंगे मेथिल और स्रिंखला में कितना कार्वन है, पांच कार्वन, नमबर दिया हुआ है न, पता चल जाएगा, लास्ट वाला देख लो, कितना कार्वन है, पांच कार्वन, तो पांच कार्वन से क्या बनता है, पेंट, और यह है कि असब ही कार्वन के बीच में सिंगल सिंगल बंदन है, तो L-K-N है, तो N जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा, मेथिल, पेंटेन, लेकिन बच्चों ये अभी अधूरा है, अधूरा कैसे है, ये मेथिल का हमको जगह बताना पड़ेगा, कि मेथिल कहां पे जुड़ा हुआ है, ठीक है जी, तो मेथिल के नमबर कारवन पे बीच में हमेशा ये वाला चीन लगाते है, ठीक है, और अंक और अंक के बीच में हमेशा कौमा लगाते है, ये सब बात का बात है, जब हम लोग एडवांस में, अगर आप लोग कहोगे, तो जब मैं वीडियो बनाऊंगा, तब आप लोगों को ये सिखा दूँगा, ठीक ह और ये भी C, जोड़ दीजिए, अच्छा, ये देखिए, यहाँ पर आपने क्या किया? नीचे C, जोड़ दिया है, यहाँ पर तीन हाइड्रोजन चाहिए, यहाँ पर दो चाहिए, यहाँ सिर्फ एक चाहिए, क्रणा या कारवन का अगर हम इसको सिरिंफला मानते हैं इसमें के करवन एक दो तीन चार-पाँच छे कारवन या जी लंबार क्रियint कारवन का नंबर करेंगे ठीक है जी क्लिल्वक तरीक हम करने का तरीका भी बताए ऐसे नंबरिंग 6 और अगर इस तरब से करेंगे तो देखो 1, 2, 3, 4 देखो 4 पर मिल रहा है तो इस तरब से नहीं करेंगे इधर से करेंगे क्योंकि इस तरब से करने पर 3 ही पर मिल जा रहा है ठीक है तो छोटा वाला को ध्यान देना है छोटा वाला को सम्मान देना है ठीक है जी तो अब इसक इसका नाम लिखते हैं जो ल्टका हुआ रहता ना उसका नाम लेतिर सबसे पहले यह देखो यह क्या लटका हुआ नंबर पे तीसरे नंबर पे मेथिल जुड़ा हुआ है और यह च्छे कारवन के बज़ए से इसका नाम क्या है हेक्सेन है ठीक है हम लोग एक दो एक्जामपल और करते हैं जो इससे भी अच्छा हो यह देखिए यहां देखिए हैं हो में है है यह शीज़ तीरी को है शीज़ टू शीज़ टू शीज़ टू शीज़ टू शीज़ तीरु अब देखिए यहां पर एक c h 3 जोड दीजिए यहां पे एक लिगा होगा कोनई हो नों किए आप उस्तार सान हो कि आपको लगे कि सर 11 सा करा रहे था 手 आतना ही पढखना इससे जादा तफ नहीं पढ़ना है ठीक हई यहां देखे डिआ तो देखिए साका कहां पर है एक यह साखा है सबसे पहले आप इसको सरकल कर लो और पाचान लो अब कारवन का नंबर करेंगे तभी हम लोग नाम लिख पाएंगे ठीक है क्योंकि साखा का नंबर लिखना होता है तो नंबर करने का दो रास्ता है एक तो आप इस तरफ से करोगे दूसरा इस तरफ से करोग तो इधर से तीसरा नमबर पे मिल रहा है, तो तीसरा वाला नहीं चाहिए, हमको छोटा चाहिए, ठीक है, तो दूसरे नमबर पे ये ले लिया, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक है, बच्चों समझ में आया, इधर से जब numbering किया, तो ये तीसरे नमबर पे पढ़ रहा थ ये साखा है, तो ये भी तो साखा ही है, इधर से किया, तो ये दूसरे नमबर पे पढ़ रहा था, तो इसको ले लिया, ठीक है, अब देखिए, इसका नाम कैसे लिखाएगा, तो दूसरे नमबर पे है, और पांचवे नमबर पे है, कौन, मेथिल, तो लिखेंगे ऐसे कि दूसरे नमबर पे और पाचवे नमबर पे कौन है भाई बताएं हैं कि अंक और सब्द के बीच में क्या लिखते हैं ये हाइफन का चीन देते हैं तो क्या है मेथिल है ठीक है और ये है क्या साथ कारवन के बज़े से साथ कारवन के बज़े से क्या हो जाएगा हिप टेन तो क जब कोई चीज मतलब एक ही जैसा चीज दो पिसक इसी यौगिक में रहे तो देखिए ग्रीक में एक को बोला जाता है मोनो एक को बोला जाता है मोनो जियादातर केस में हम इसका नाम नहीं लेते हैं लेकिन जब दो आ जाये तो दो को बोलते हैं डाई तीन को बोलते हैं ट्र ये आपको याद रखना है, पांच को पेंटा, छे को हिकसा, हेप्टा, ऑक्टा, नोना, डेका, इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, चला जाएगा, तो ये देखिए, जब कोई चीज दो पीस उपस थी थो, तो हम लोग उसके आगे लगाते हैं, डाई, जैसे यहां पर दो प मेथिल, हेप्टेन, दो पीस मेथिल है, और क्या है, हेप्टेन, साथ कारवन के बज़ा से क्या है, हेप्टेन, अभी पूरा हो गया, नहीं, अभी थोड़ा सा और है, इसको दो और पांच क्यों पढ़ेंगे, इसको पचीस क्यों नहीं पढ़ सकते, बिल्कुल पचीस पढ और अंकों को अलग करने का तरीका है बीच में क्या लगा ये कौमा ऐसा नो कि ये लगा देना तो अंकों को अलग करने के लिए बीच में कौमा लगाते हैं और अंक और सब्द को अलग करने के लिए बीच में हाइफन का चिंद देते हैं उमीद करता हूं समझ में आ गया होग को ठीक है इससे ज्यादा पढ़ना नहीं है इसी तरीके से कहीं पे भी जोड़ करके एक दो सवाल आप लगा लगाईए और लगा कर के बनाईए इसको ठीक है आईए हम लोग देखते हैं हमारा अगला तौपिक क्या है? अब हम लोग देखते हैं कि ALKeine कहते हैं तो ELKeine बच्चो उस Hydro Carbon को कहते हैं जिसमें Carbon और Carbon के बीच में double बंदन होता है अब ये जरूरी नहीं है कि सब ही Carbon Carbon के बीच में double बंदन हो किसी भी दो Carbon के बीच में अगर double बंदन हो गया तो वो किस सरेनी का योगी कहलाएगा एलकीन सरेनी का योगी कहलाएगा ठीक है जी सिर्फ एक में हो जाए इतना ही काफी है दो में रहेगा तब भी कोई बात नी तीन कार्बनों के बीच में ऐसा रहेगा तब भी कोई बात नी लेकिन दो में तो होना चाहिए, कोई भी दो परमानू जो कार्बन परमानू है, वो आपस में डबल बंधन के तोवारा जुड़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है, अब देखिए इसका समाने सुतरे क्या होता है, तो समाने सुतरे होता है, C-N, H-2-N, ठीक है, और इसका नामा कर हैंगे, करके, ठीक है, यह समाने सुतरे याद रखना बहुत जरूरी है, बच्चों, अक्सर एकजाम में बनता है, यह सवाल, कि एलकीन का समाने सुतरे बता है, या एलकेन का समाने सुतरे बता है, एक नंबर का अबजेक्टिव में आता है, एक दम याद रख लीजिए इस यहां पर हमने बना दिया डबल बंधन ठीक है अब इसका नाम क्या होगा तो सबसे पहले आप हाइड्रोजन लगा लो इसका देखिए एक बंधन बना हुआ है तीन बंधन और चाहिए तो तीन हाइड्रोजन लगाएंगे इस कारवन का एक बंधन पीछे बना हुआ है एक आगे तो एक बंधन चाहिए तो एक लगा दिया यहां पर देखेए एक बंधन बना हुआ है टीन टीन लगा दिया अब इसका नाम लिखेंगे लिए यहां भी हम लों क्या करते हैं numbering करते हैं यह जो carbon पे जो उपर number लगाते थे ना वो number लगाते हैं ठीक है तो यह देखिए यह जो बंधन बना हुआ कंरते हैं इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं चले जाएंगे यह 5 तकंग अगया ऑगर हम सबसे करते हैं यहां यह देखिए यह दूसरी नंबर पर और् raspी इस तरफ else किया तो दूसरे नंबर पे इस तरफ से किया तो तीसरे नंबर पे ये दोनों कारवन एक ही है क्योंकि ये दोनों जो है वो डबल बंधन से जुड़े हुए है ठीक है तो अगर हमने इस तरफ से किया तो चोटा नंबर मिला इस तरफ से किया तो तीन जो है वो किया है दो से ब यह लिख दिया paint और इसमें क्या जोडना है in जोडना है तो लिख दिया in ठीक है लेखिन एक चीज ओर लिखना है यह double बंधन किस carbon पे है इसलिए तो number दिया है तो यह किस carbon पे है जहां से छोटा हो । ऐसे तो तीसरा नंबर पह भी है दूसरा number पे ठीक है तो कहा लिखेंगे छोटे वाले को लिखेंगे तो लिखेंगे दो number पे paint in अगर इसको add कर देंगे तो क्या हो जाएगा paint in ठीक है जी दूसरे number पे क्या हो गया paint in हो गया ठीक है अगर इसी को हम यहां से shift करके यहां कर दें तब भी यह क्या है दूस तो अभी भी इसका नाम किया है दो नंबर का पेंटिय तो आप लोग कहोंगे सर यौगिक तो अलग अलग बन रहा है नाम एक ही कैसे हुआ ठीक है तो बच्चों यौगिक अलग नहीं है इसको ऐसे पकड़ कैसे पलट दो पलट दोगे तो क्या हो जाएगा जो पिछला हमने एक्जामपल ले रखा था वो बन जाएगा ठीक है तो बही यौगिक है हमने इसको क्या किया है सिर्फ इस तरीके से पलट दिया है ठीक है हम लोग देखते हैं एक दो नाम और लिखते हैं आसान आसान सही है ज्यादा टफ नहीं है आप लोगों के सिलेबस में यह देखिए हमने ले लिया तीन कारबन ले लिया है और इसके बीच में डबल बंधन लगा दिया ठीक है तो इसका देखो दो बंधन बन गिया तो दो कारबन चाहिए था दो हाइडरोजन चाहिए था दो लगा दिया इसका देखो तीन बंधन बना हुआ है इस का दो पीछे एक आगे ए एक हाइडोजन चाहिए लगा दिया इसका सिर्फ और सिर्फ एक बंधन बना हुआ है तीन हाइडोजन चाहिए तीन लगा दिया नाम लिखेंगे लेकिन उससे पहले नंबर लिखेंगे देखो यह कारबन डबल बंधन से जुड़ा हुआ है और यह कारबन डबल बंधन से करोगे तो इसको दूसरा नंबर मिलता है जो की एक से बड़ा है अब इसका नाम लिखेंगे तो लिखेंगे एक नंबर पे क्या है भाई तीन कारवन है तीन कारवन से क्या बनता है प्रोप बनता है और इसमें क्या जोड़ना है इन तब प्रोप में इन जोड़ेंगे तो क्य हो जाएगा प्रोपीन तो क्या वो लेंगे एक नंबर पे प्रोपीन है इसी को लिखने का एक और तरीका है बच्चों आप लोगों की बुक में ये दे रखा है लेकिन हम ऐसे भी लिख सकते हैं तीन कारवन के बज़ा से क्या बनता है प्रोप उसके बाद लिखेंगे पहला लिख सकते हैं यह भी हमारा बिल्कुल सही नाम है प्रोप वन इन मतलब तीन कारवन है इसमें और पहले नंबर पर क्या है डबल बंदन है इन देखते ही हम लोग क्या समझ जाएंगे डबल बंदन है अब देखिए एक-दो एकजामपल और कर लेते हैं इसको मैं पूरे को क कर देता हूं यह देखिए हाइड्रोजन लिखने के लिए जगह जरूर बनाईएगा आप लोग यह रहा है यहां पे हम डबल बंधन कर देते हैं ठीक है और यह करते हैं यहां पे भी डबल बंधन कर देते हैं अब देखते हैं क्या नाम होगा यह देखिए इसको तीन हाइड चाहिए इस कारवन का भी तीन बंधन बना हुआ है दो पीछे एक आगे एक हाइड्रोजन लगा दिया इसका भी तीन है तो एक ही लगाना पड़ेगा और इसका क्या हो जाएगा CH3 ठीक है जी अब इसका नाम लिखेंगे तो नाम लिखने से पहले नंबर लिखना पड़ेगा नंबर अगर हम इधर से करते हैं तो पहला दूसरा दूसरा नंबर पर क्या मिल गया डबल बंधन और अगर इस तरफ से करते हैं तो पहला दूसरा दूसरे नंबर पर क्या मिल गया डबल बंधन जब ऐसा सिच्वेशन हो तब आपकी मर्जी जिधर से कर लो दोनों तरफ से तो ऐसे ही मिल रहा है, दो ही नमबर पे मिल रहा है, तो हम लोग ऐसे कर लेते हैं, ये हो गया तीसरा, चौथा, पाच्वा, और क्या हो गया, छट्था, ठीक है, अब देखो, हम इसका नाम दो तरीके से लिखेंगे, बैसे जैसे ही अभी सिखाया था, सबसे पहले क्या है, छ चौथे नमबर पे, ठीक है, जी छोटा-छोटा वाला, ये देखो, पाच्वा और चौथा, दोनों डबल बंधन से जुड़ा हुआ है, लेकिन छोटे वाले का नाम लिखना है, तो लिखेंगे, ऐसे डैस देखर के, दूसरा नमबर पे, और चौथा नमबर पे, दोनों को अलग करेंगे, कौमा के जरिये, क्या है, इन जुड़ा हुआ है, डबल बंधन के बज़ा से क्या है, इन जुड़ा हुआ है, अब देखिए, थोड़ा दिर पहले हमें एक बात और बताये थे, कि जब भी कोई चीज, दो पीस हो किसी योगिक में, तो हम लोग डाई लगात पतलब डबल बंधन है, इसी को हम लोग और कैसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, ऐसे कि दूसरे नमबर पे और चौथे नमबर पे, क्या है भाई, डाई है, और हेक्स के बज़ा से क्या होता है, हेक्सी, फिक है, ये भी एक नाम है, कि दूसरे नमबर पे, और चौथे इन जोड़ेंगे ये देखो ये भी नाम बिल्कुल सही है और ये भी नाम बिल्कुल सही है जब हम लोग 12 में पहुंचेंगे तो 12 में हम लोग इसी तरीके से नाम लिखते हैं अभी हम लोगों के लिए ये बहुत अच्छा है ठीक है इसी से आप लोग किया किजिएगा अगर है और यह देखिए यहां पर हमने जोड़ दिया है CH three CPA अब कितना कितना यहां पर हाइड्रोजन देना पड़ेगा बोगों देख लेते हैं इसका सिर्फ एक बंधन बना हुआ है तीन है डोजन देना पड़ेगा इसका इस कारवण मतलब एक रॉजन और आम कैसे लिखेंगे, ढ़ नमबर देंगेगे, अब नमबर देने का तरीका क्या है? यहाँ पर तो साखा भी है और डबल बंधन भी है तो हम लोग डबल बंधन को ध्यान में रख करके नंबर देंगे तो ये देखिए पहला नंबर दूसरा नंबर तीसरा नंबर चौथा नंबर इधर से भी नंबर करोगे तो ये दूसरा ही नंबर पे आएगा ठीक है तो हम लोगों पे क्या है मेथिल है दो नंबर पे मेथिल है ठीक है उसके बाद चार कारवन है तो चार कारवन के बज़ा से क्या लिखाता है ब्यूट लिखाता है चार कारवन के बज़ा से लिखाया ब्यूट और वैसे ही दो नंबर पे क्या है डबल बंधन तो डबल बंधन को क्या बोलते ये बिल्कुल हमारा नाम हो गया, complete, इसको देख करके अराम से देखो, नाम लिखो, दो नमबर पर, दूसरे नमबर पर क्या है, मेथिल, चार कारवन के बज़े से क्या लिखा, but, और दो ही नमबर पर क्या है, डवल बंधन, डवल बंधन को क्या लिखते है, इन, ठीक है जी पिर ऐसे डैस देंगे, ठीक है, क्योंकि ये दो हम लोग पहले लिखने वाले हैं, तो डैस दे दिया, दो लिखा, और बोला दो नमबर पे ही क्या है, ब्यूटीन, ठीक है जी, तो ये भी नाम सही है, और ये भी नाम क्या है, सही है, दो नमबर पे मेथिल, और दो ही नमबर पे क्या है डेवल बंधन है डेवल बंधन के लिए इन लगाते हैं और चार कारवन के वज़ा से ब्यूट लगा ठीक है जी तो दो मेथिल दो ब्यूकीन ये भी सही है और ये भी सही ठीक है तो इतना समझ में आ गया ये था हमारा एलकीन अब हुम लोग देखते हैं एलकाइन किसे कहते हैं बच्चो तो इलकाइन उस हाइड्रो कारवन को कहते हैं जिसके सरेनी में जिसके सरेनी में कारवन कारवन के सरेनी में किनहीं भी दो कारवन के बीच में क्या हो ट्रीपल बंधन हो कारवन कारवन के बीच में ट्रीपल बंधन तो इसका समानने सूत्रे क्या हो 2 होता है और इसका नामा करन हम लोग कैसे करते है तो नामा करन करने के लिए बहुत ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है ये वाला Elk'क नाम लिखेंगे और Elk'क नाम लिखने के बाद इसमें जोडएंगे आईन ठीक है जी? जैसे देखो अगर दो कारवन रहा ये रहा कारवन ट्रीपल बंधन ऐसे इसमें हाइडरोजन जोड़ दीजे तीन बंधन बना हुआ है एक बंधन और चाहिए एक हाइडरोजन लगाना है पीछे लगा दिये पीछे भी लगा सकते हैं बिल्कुल लगा सकते है इस कारवन का भी तीन बंधन बना हुआ है, एक बंधन और बनाना था हाइडोजन लगा दिये, दो कारवन, तो दो कारवन से क्या बनता है, एथ बनता है, एल के नाम क्या है, एथ, और इसमें क्या जड़ोगे, आईन, तो क्या हो जाएगा, एथाईन, इसका नाम क्या है, आपको कम से कम दो कार्बन चाहिए, तभी तो कार्वन और कार्वन के बीच में डबल या ट्रिपल बंधन बनाऊगे, अगर एक ही कार्वन ले लोगे, तो डबल बंधन बनाऊगे किसके साथ, ठीक है, और यल्खीन के लिए क्या जरूरी है? डबल बंधन होना जरूरी है, एलकाइन के लिए क्या जरूरी है, ट्रिपल बंधन होना जरूरी है, मतलब क्या है कि एलकीन और एलकाइन तभी बनेगा जब दो कारवन कम से कम सिरेनी में उपस्तित हो, मतलब कभी भी मेथीन नहीं बन सकता और मेथाइन नहीं बन सकता, क्यों तो दो carbon लिया न कम से कम तो यह थाइन से start हुआ ठीक है अब देखो और एक आक एक एक जामपल ले लेते हैं यह रहा carbon carbon यहां पे हमने जोड़ दिया यह इसका देखो एक बंधन बना हुआ है तीन hydrogen लगा दिये इसका चार बंधन बना हुआ है तीन आगे एक पीछे चार complete है एक hydrogen लगा दिये अब देखो बच्चों आप लोग को होगे सर इसमें या क्या यह जो carbon है उसका नामा करन नहीं करना है बिल्कुल करना है नंबर देना है नंबर दीजे ना भाई कहां से देंगे जहां से मतलब जिस carbon पे triple बंधन है उसको कम से कम नंबर मिले तो यहां से लि hydrogen प्रोपाइन आइन जोड़ेंगे ना तो क्या हो जाएगा sorry प्रोपाइन ठीक है जी अब देखो चार कारवन रहे है एक दो तीन चार इसको मैं मिटार रहा हूं यहां पर चार कारवन है यहां पर triple बंधन है hydrogen जोड़ दीजिए तीन hydrogen इसको चाहिए चार बंधन बना हुआ तीन इदर एक इदर चार हो गया इसका वी चार बना हुआ इसका तीन घट रहे है तीन दे दिए अब नाम कैसे लिखाएगा चार कारवन है ना ठीक है वो लोगों कोई दिक्कत है, बहुत ही आसान है, ठीक है, तो ये था हमारा एलकाइन, इसी में आप लोग और कुछ टफ टफ सवाल लगा सकते हो, अगर आपके बुक में हो तो, मुझे तो नहीं लगता कि आपके बुक में कोई अच्छा सवाल दिया हुआ है, तो अगर आप का ये ऐसा है, मतलब डिमांड है, कि सर इस पे अच्छा वीडियो बना दीजिए, जिससे किसी भी कार्बनिक योगिक का नाम हम लोग लिख सकें, तो मैं बिल्कुल बना दूँगा, और इतना अच्छे से बना दूँगा, कि कोई भी कार्बनिक योगिक आपके हाथ में